दोरण 5, विशय पर्यावरण आसपास, प्रक्रण 3, पहाडी रैठा, भाग 4, भाग 3 नी अंदर आपने तासी ना घरे, जे एनी अंदर एना मकान नी विशिस्तानी वाद करी हती, एना मकान क्यवा प्रकार ना छे, ए मकान नो उप्योग सु थाई छे, एनी जे छत छाप्रा एनो सु उप्योग थाई छे, एनी चर्चा आपने भाग 3 नी अंदर करी हती, हवे वाद करिये दुनियानी उन्चा ये रैठान हवे खुबज उन्चा ये चड़वानों समय हतो गलोनर माटे मुस्केल समय हतो तायंके रस्ताओ वाका चुंका सांकडा अने पत्थराड हता के पहारी विस्तार होई छे एना रस्ता केवा प्रकार ना होई छे तो एना रस्ताओ वाका चुंका सांकडा पत्थराड जोवा मड़े छे गणी जगे ये तो बिलकूल रस्ताज ना होई हूं चांग थांग द्यान राग जो ना पत्थराड म्यदान माथी पसार थाई रहे हतो आ जग्या आश्रे दरियानी सपाटी थी 5000 मीटर उन्चाई हती तो दरियानी सपाटी थी चांग थांग केटली उन्चाईए छे 5000 मीटर उन्चाईए ते इतली उंची हती है कि त्या स्वास लियावा पन मुश्केल मने माथू दुखतू हतू कई मुश्केलियो जग्या पर पहुंचे पची गवरव जानी ने पड़वा लागी हती तो स्वास लियाव मुश्केली पड़ती हती माथू दुखतू हतू नबड़ाई लागती हती परन्तु जेम जेम समय जवा मारे तेम धिमे धिमे हवा मा स्वास लेवानी धिमे धिमे आदत थेगे खनादी इसो अमे ए विस्तार मा फड़ता रहा क्या जो आम आवे तो मानस नजरे पड़तो नहतो पेट्रोल पंप के पछी मिकेनिक पन्नाज हता तेया जोवाना मड़े फक्त भूरा रंगनू चोखु आकास आजु बाजु घना सुन्दर तड़ाओ हता तो आ चांग थांग नो जे विस्तार छे एक केवा प्रकार नो छे अने त्यां केवा प्रकार नी मुस्केली पड़ी गवरव जानी ने तेनी वाद करी 5000 मिटर नी उन्चाई आवेलू छे दर्यानी सपाटी थी घना दिवसो औने रात्रियो पसार था लोनरे औने में आगर जवानू चालू राख्यु अचानक एक दिवस सवारे में मारी सामे सपाट लिला घास नी छवायली जमिन जोई सपाट लिला घास नी छवायली जमिन जोई घना घेटा औने बकरा त्यां चरता हाता थोड़ेक दूर में किटला तंबू जोया मने नवाई लागी कि त्यां कौन रह से त्यों आटला दूर्णास तड़े सु करी रह से तो आवा किटलाक सवालो आ जे पहाडी विस्तार छे ए पहाडी विस्तार थी जैरे दूर लिला घास थी छवायली जमिन जोई मड़ी त्यां खेटा बक्रा आने तंबू जोवा मड़या त्यारे मननी एंदर गवरव जानीने सवाल उपव थायो के त्यां कौन रह से आटला दूर्नास थड़े सू करी रहा छे तावा सवालो आमने उद्भवे सोधी काटू तमें ज्यां रहो छो ते जग्या दर्यानी सपाटी थी केटली उन चाहिए छे तो आपड़े जो अमदावद रहता होई ये तो आपड़े 50 मिटर नी उन चाहिए छे दर्यानी सपाटी थी 50 मिटर नी उन चाहिए छे गवरव जानी ने सामाटे कहिव आ जग्या एटली उन चाहिए उपर छे के सामाने रीते त्यां स्वास लेव मुस्केल छे वधारे उन चाहिऊ उपर हवा अम्मेशा पातली होई छे अने त्याना कारणे त्यां उक्सिजन उप्रमान उच्छो होई छे उक्षिजन नू प्रमाण घटी जाये चे और आ जग्या इन प्रमामा ओछोँ हवा थी स्वास लेवा में मुश्केल पढ़े चे इने माटेज गवरव जानीका कईू जग्या इतली उंचायू परछे कि सामानी रित्यी स्वास लेवो मुश्केल चे . तंके कैल murdh प्रदेश मा गया छो काया काया तो आपड़ा गुजरात नी अंदर पन परवत ये विस्तार छेज गीर ना जंगल में तमें अथवा गीर में गया अशो तमने ख्याल असे अर्वल्ली नी परवत माड़ा ए सिवाय मनाली नी वात आपड़े चाले छे तो मनाली पन कदाज तमें गया अशो तिये दरियानी सपाटी थी केटली उन्चा इपर हतो अने तमने तियां स्वास लेवामा कोई तकलिप थाई हती तो अपड़े मनाली नी वात चाले छे तो जो मनाली नी चर्चा करे तो मनाली दरियानी सपाटी थी लगभग 2000 मीटर नी उन्चा इपर छे त्यां रात्री ना समय स्वास लेवामा थोड़ी तकलिप पड़ती हती तमें गया हो ते जग्याओ माथी सौथी वधू उन्चाई कई जग्या हती तो सामाने रिते आपड़े वात करिये तो रोतंग पास जो तमें गया हो तो ए समुद्रनी सपाटी थी लगभग 4 मीटर नी उन्चाई उपर जोवा मरे छे त्यार बाद आगर बाद करिये चांग पा तो चांग पा सूचे तो त्याहूं नाम ग्यालने मड़े और मने चांग पा विशे जानवा मड़े परवतों मा रहती जाती अने आ चांग पा जे जाती छे जाती मा लगभग 5000 लोकोज छे तो चांग पा परवतों मा रहती एक जाती छे लगभग 5000 लोकोज छे चांग पा जाती ना लोकोज अम्मेशा घेटा अने बक्रा साथे ज फरता रहती चांग पा निवाद करी आपड़े तेमना द्वाराज देखाये छे तमने जो घेटा बक्रा तेमना द्वाराज तेओने दूद मांस तम्मू बनावा चांबडू तेमज स्वेटा अने कोट बनावा उन मरे छे ध्यां रगजू आजे चांकपा जाती छे एमनी साथे रहेला जे गेटा बक्रा छे गेटा बक्रा मथी चांकपा जाती ना लोको सु मेर्वे छे तो ए लोको दूद, मांस, तंबू बनावा चामडू, स्वेटर औने कोट बनावा उन मडे छेमने अने इतलाज माटे तेवो ना खेटाज तेमनो खजानो छे तापड़े वाद करी चांगपा जातीना लोको खेटा बकरा मथी सु मेडवे छे तेनी वाद करी जे माथी ए लोको दूद, मांस, तंबू बनावा चामडू, तेमा च्वेटर औने कोट बनावा उन मेडवे छे अनी इन्द अगर जो वाद करी आपड़े जे कोई कुटूम पासे वधारे पसो होय, ते कुटूम वधारे धन्वानाने महत्वनू गणाई आखास बकरियो मतिज तेमने दुनियानू प्रसिद्ध पस्मी ना उन, तमे नाम साबड़ियो अशे दुनियानू प्रसिद्ध उन, जेनू नाम चे पस्मी ना आजे चांकपा छे एमनी बकरियो छे, ए बकरियो मतिज मेड़ा होता हता बकरियोने खुबज उन्ची औने ठंडी जग्याए चरवा लई जाए छे चांकपा लोको तेमनी बकरियोने खुबज उन्ची औने ठंडी जग्याए चरवा लई जाए छे केम लई जाए छे एनी जो आपड़े वाद करवा जीए तो आ जग्या जिटली उन्ची औने ठंडी होए इतलाज प्रमाण में बकरियोना वाड वद्धू लाबा अने शुवाडा होए अने इतलाज माटे आ चांकपा लोको तेमनी बकरियोने खुबज उन्ची औने ठंडी जग्याए चरवा लई जाता हाता यहां थी फाइदो ए थाए के बकरियों माटे जग्या जिटली उन्ची औने ठंडी होए इतलाज प्रमाण में तेमना वाड लाबा अने शुवाडा बने जेना लिते वाड में थी बनेली जे पस्मीना साल छे ए वेच्वा थी आ चांकपा लोको अने शारी आवक थाए टेलाई जता हाता चांकपा अटली मुश्क्योलियों सहन करी ने पन वधारे उन्चाई वाडा प्रदेश मा रहवाणू पसंद करे छे आज तेमनू जीवन अने जीवन सहिली छे तो आपड़े चांकपा जातीनी चर्चा करी अगरवाद करीए एनी इंदर तो हुँ मारी म मोटर साइकल पर मारी खुब ज ओची वस्तो लाई जतो हतो परंतु चांकपा जातीना लोको घणी वस्तो लाई जता अने ए लाई जवा माटे सानो उप्यो करता गोडा अने याक पर लाई जता हाता तो गोडा अने याक नी मदथी ए लोको पोते लाई जता हाता बदू समेटा था फक्त अढ़ी कल्लाक कज लागे अने आगर चालवा लागे तो आ बदू जे छे ते बदू ज बेगू करता लगबग 2 कल्लाक ने 30 मीट जिटलो समय लागे अने बदू ज बेगू करी ने ये तरत अगरो निकडी जता थोड़ा समय मत यो जग्या पसंद करी तंबू बांधी तेमनी वस्तों गोठवी दे अने तेमनों घर तया थे जए तो आवी रीते एक जग्या थी बीजी जग्या ए जता अने जड़ब थी तंबू बांधी देता नाम ग्याले मने मोटा संकू आकाना तंबू मा लई गया तो जे व्यक्ति मड़ेता जब नाम चे नाम ग्याल जे चाम का जाती ना व्यक्ति छे તो એ પોતે મોટા સંકુવાકાના તંબું મલે ગાયા આમારા ઘરુમ તમારુ સવાગજ છે તેહવત અંરુ તંબુને परम होई छे जे तियो ओने हवा थी रक्षन आपे छे मैं जोयो ते पट्टियो मजबुत आई थी नव लाकडियो साथे बांदेली त्यान राग्जो आने जमीन मा बे फुट उन्डी खोधवामा आवी पछी तम्बु जमीन थी थोड़ेक उपर त्याने आजू बाजू बा खे ए तम्बुने एलोको रेबो तरीके ओडगता एल्याकना वाड़ने साथे वनीन पट्टियों तयार करिने एमार ही ये सेथी मजबुत आने घरम होई त्ये जिस ए तोड़ेकर छाँवाए रक्षण आपे 9 लाकड़े साथे बांधेली जमीन मा बे पोट उन्डी खोद्वा मा आवी तम्भू जमीन थी थोड़ी कुपर त्यानी आजु बाजु बांध्वा मा आवे आभी रिते आ एनी वाद करी ते आपड़े वाद करी छे तमने चांग थांग नो अर्थ सु आपड़े जे विस्तानी मुलाकातली दी चांग थांग तो यानो अर्थ सु एवी जग्या जिया खुबज ओछा लोको रहे छे तो आपड़े आ भाग चांग नी अंदर चांग पा जाती नी चर्चा करी एवी प्रांथ चांग थांग जे जग्या छे ते आनी पण आपड़े चर्चा करी आने भाग चांग ने अंते केटला प्रश्णों आपने अधिली शू बे सवाल लखवाना चे ज्यानों होमवर्क में जवाब चे तमारे आठमों सवाल चे चांग पा जाती ना लोको गेटा बकरा मती सु मेडवे ची नोमों सवाल चांग पा लोको तेमनी बकर योने खुबज उन्ची आने ठंडी जग्याए चरावा केम लई जाये छे तो बे सवाल जवाब तमारे होमवर्क में लखवाना चे भाग चार पूरो थयो करा ओुझ को ov만 बस सबना खराव महाद पा लोग्याए